अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome to my channel NYKI. दोस्तों, इस दुनिया में हर इंसान डेली कोई ना कोई जॉब करता है और रोज़ रोज़ एक ही काम करने से हम उसमें बहुत माहिर हो जाते हैं। लेकिन दुनिया में कुछ वर्कर्स ऐसे भी होते हैं जो अपने काम करने की स्पीड को एक अलग ही लेवल पर ले जाते हैं और फिर ये वर्कर्स आंखें बंद करके भी अपना काम इतनी तेज़ स्पीड के साथ करते हैं कि एक नॉर्मल इंसान के लिए उन्हें जज कर पाना भी मुश्किल हो जाता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको दुनिया में मौजूद आठ सबसे Fast Workers के बारे में बताऊंगा जिनकी माइंड ब्लोइंग स्किल्स को देखकर आपकी आंखें खुली की खुली रह जाएंगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। Number one, Mona Lisa painting with a nail gun. दोस्तों, इस दुनिया में बहुत से लोग मल्टी टैलेंटेड होते हैं। ऐसे लोग अपना काम ख़त्म करके खुद को डिफरेंट एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व रखते हैं। समटाइम्स इन लोगों में कोई ऐसा हिडन टैलेंट मौजूद होता है जिसे देखकर साथ वाले हैरान रह जाते हैं। जैसा कि इस वीडियो में ये कारपेंटर काम ख़त्म करने के बाद अपने दोस्तों को अपना हिडन टैलेंट दिखाता है। ये नेल गन के साथ सामने रखे कैनवस के ऊपर मोनालिसा पेंटिंग ड्रा करता है और ये पेंटिंग इतनी एक्यूरेट थी कि इसे देखकर ऐसा लग रहा था कि जैसे ये किसी प्रोफेशनल पेंटर ने ड्रॉ की हो। दोस्तों, हैरानगी की बात तो ये थी कि इस कारपेंटर ने सिर्फ एक मिनट के अंदर ही ये पेंटिंग बना दी थी। सच में नेल गन के साथ एक पेंटिंग ड्रॉ करना कोई बच्चों का काम नहीं है। इस वर्कर की ये स्किल वाकई में माइंड ब्लोइंग है। आप इस वर्कर को दस में से कितने नंबर देंगे, नीचे कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताएं। Number two, fastest cashier. दोस्तों, मार्केट में जब हम किसी स्टोर से कुछ खरीदने के लिए जाते हैं तो वहां शॉपिंग करने के बाद पेमेंट के लिए काउंटर पर और भी बहुत से लोग खड़े होते हैं और हर किसी की यही कोशिश होती है कि मेरा बिल सबसे पहले हो जाए और मैं जल्दी फ्री हो जाऊं। ऐसे में अगर कैशियर की प्रैक्टिस ना हो और वो काम स्लो करे तो नेक्स्ट टाइम लोग उस स्टोर पर नहीं जाते। लेकिन ये जो वीडियो आप देख रहे हैं ये एक मेडिकल स्टोर की है जहां एक कैशियर इतनी तेज स्पीड के साथ बिल बना रहा है कि इसे देखकर कस्टमर्स भी हैरान रह जाते हैं और एक कस्टमर तो इसकी वीडियो बनाना शुरू हो जाता है। दोस्तों, पहली बार इस कैशियर को देखने से ऐसा लगता है जैसे ये सिर्फ कीबोर्ड पर उंगलियां ही मारता जा रहा है।
आगे ना ये लो।
इस कैशियर के काम करने की स्पीड सच में अनबिलीवेबल है। Number three, fastest onion cutting. दोस्तों, प्याज एक ऐसी सब्जी है जिसके बारे में फेमस है कि ये अपने काटने वाले को रुला देता है। असल में प्याज को काटने से इसके अंदर से syn propanethial S oxide gas release होती है जो आंखों को काफ़ी चुभती है, जिसकी वजह से आंखों में से पानी निकलना शुरू हो जाता है। इसीलिए ख़वातीन प्याज को काटने से पहले अपनी आंखें ढांप लेती हैं और इसे स्लो स्लो काटती हैं। लेकिन दोस्तों, इस वर्कर ने तो बड़े बड़े शेफ्स को भी पीछे छोड़ दिया। आप बिलीव नहीं करेंगे कि ये वर्कर अपनी आंखों पर पट्टी बांधकर किसी मास्टर शेफ से भी तेज प्याज की कटिंग करता है।
हैरानगी की बात यह है कि ये वर्कर हर मर्तबा प्याज को एक ही शेप में काटता है। दोस्तों, आंखों पर पट्टी बंधे होने की वजह से इसकी आंखों में चुभन भी नहीं होती और ये तेज़ी से अपना काम भी कर लेता है। इस वर्कर की ये स्किल और स्पीड सच में तारीफ के लायक है। मेरी आप सबको एक वार्निंग है कि इसे घर पर बिल्कुल भी ट्राई मत करें, वरना ऐसा करने के चक्कर में आपका हाथ भी कट सकता है। Number four, fastest car service. दोस्तों, कोई भी व्हीकल जो हम चलाते हैं, चाहे वो मोटरसाइकिल हो या फिर कार, हर व्हीकल को स्पेसिफिक किलोमीटर तक चलाने के बाद उसके इंजन और बाकी पार्ट्स की सर्विस करवानी पड़ती है, जिसके लिए अच्छा खासा टाइम रिक्वायर्ड होता है। इसी तरह अगर हम फार्मूला एफ वन रेस को देखें तो उसका ट्रैक इतना लंबा होता है कि कार को रास्ते में ही सर्विस की ज़रूरत पड़ जाती है। इसीलिए इन ट्रैक्स की साइड पर जगह जगह पिट स्टॉप्स बनाए जाते हैं, जहां कार को क्विक सर्विस देकर वापस ट्रैक पर छोड़ दिया जाता है। यहां तक कि ड्राइवर को कार से उतरने की जहमत भी नहीं करनी पड़ती। दोस्तों, ये जो वीडियो आप देख रहे हैं ये फरारी एफ वन रेस के एक पिट स्टॉप की है, जहां कुछ वर्कर सिर्फ तीन सेकंड्स के अंदर ही कार की सर्विस के साथ-साथ उसके टायर्स तक चेंज कर देते हैं। ये सच में नाकाबिले यकीन है। पहली बार देखने से ऐसा लगता है कि इस वीडियो की स्पीड तेज की गई है, लेकिन असल में ऐसा नहीं है। ये रेसिंग हिस्ट्री का अब तक का सबसे फास्टेस्ट कार सर्विस है। क्यों दोस्तों, है ना अनबिलीवेबल? नीचे कमेंट्स में इन वर्कर्स के बारे में अपनी राय हमारे साथ जरूर शेयर करें। Number five, fastest burger making. दोस्तों, फास्ट फूड में से बर्गर वो फूड है जो तकरीबन हर बंदे को ही पसंद होता है। इवन कुछ लोगों को तो बर्गर का नाम सुनकर ही मुंह में पानी आ जाता है। ऐसे में अगर हम अपने फेवरेट ब्रांड से बर्गर लेने जाएं और वहां पहले से ही बहुत ज़्यादा रश हो तो हमारे लिए वेट करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। तो दोस्तों, मिलिए इस वर्कर के साथ जिनकी बर्गर बनाने की स्पीड इतनी तेज़ है कि अगर आपको एक वक्त में दस बर्गर्स भी चाहिए हों तो इसके लिए आपको सिर्फ पंद्रह सेकंड्स वेट करना पड़ेगा। क्यों दोस्तों, चौंक गए ना? अगर आप नोट करें तो इस वीडियो के अंदर ये वर्कर दस सेकंड्स के अंदर अंदर आठ बर्गर्स को पैक कर रहा है, जो कि सच में लाजवाब है। Number six, talented excavator worker. दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको शुरू में बताया था कि इस दुनिया में कुछ लोग मल्टी टैलेंटेड होते हैं, वो अपने काम को तो अच्छे से करते ही हैं, इसके अलावा उनके अंदर कोई और टैलेंट भी होता है। जैसा कि इस वीडियो में आप इस एक्सकवेटर वर्कर को देखें जो खाली बोतलों को लाइन वाइज ज़मीन पर रखकर इन्हें कैचर के अंदर कुछ इस तरह से पोर्ट करता है, जो कि सच में बहुत अमेजिंग लगता है। दोस्तों, हैरानगी की बात तो ये है कि इस वर्कर से एक भी बोतल मिस नहीं होती।
Number seven, fastest cleaning service. दोस्तों जब हम किसी रेस्टोरेंट में खाना खाने के लिए जाते हैं तो समटाइम्स रश ज़्यादा होने की वजह से सभी टेबल्स बुक हो जाते हैं और हमें वेट करना पड़ता है। जो ही कोई टेबल फ्री होता है तो वर्कर्स उसकी सफाई करना शुरू हो जाते हैं, जिससे हमें मज़ीद वेट करना पड़ता है। लेकिन अगर हर रेस्टोरेंट पर वर्कर्स के काम करने की स्पीड इस वर्कर की तरह हो जाए तो कस्टमर का बहुत सा टाइम वेस्ट होने से बचाया जा सकता है। ये वर्कर अकेले ही मिनटों में पूरा टेबल नीट एंड क्लीन कर देता है और इसे देखकर ऐसा लगता है जैसे ये कोई रोबोट हो। ऐसे वर्कर्स को तो हर कोई अपने रेस्टोरेंट पर हायर करना चाहेगा। Number eight, fastest packing. दोस्तों अगर आप भी कभी नान या रोटी लेने के लिए तंदूर पर गए हों तो आपको पता ही होगा कि जब रोटी तंदूर से निकल कर आती है तो वो बहुत ही ज़्यादा गर्म होती है, इसीलिए उन्हें फ़ौरन पैक करना काफ़ी मुश्किल काम होता है। लेकिन कुछ वर्कर्स के लिए ऐसा करना बाएं हाथ का काम होता है, जैसा कि इस वीडियो में आप इन लड़कों को ही देख लीजिए जिनकी रोटियों को पैक करने की स्पीड इतनी तेज़ है कि हर तंदूर ओनर ऐसे वर्कर्स को हायर करना चाहेगा। तो दोस्तों ये थे दुनिया में मौजूद आठ सबसे फास्ट और Skilled Workers जिनकी स्पीड और स्किल्स सच में लाजवाब थी। आपको इनमें से कौन सा वर्कर सबसे ज्यादा फास्ट लगा नीचे कमेंट्स करके मुझे जरूर बताएं। और दोस्तों मजीद ऐसी ही वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। शुक्रिया। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।